हाई गूट मॉर्निंग बच्चों कैसे हो बड़ी यहां वेरेगट अब लोग नेक्स कुछन लेके आए हैं फाइंड दा एंगल बिट्विंट टू वेक्टर एंड वेक्टर वी बिथ मैगनिट्यूड वन एंड तू रिस्पेक्टिवली एंड देन वेक्टर डॉट अब प्रेवेस लेक्टर में बताया था वीडियो में हमने डिसकस भी किया था कि दॉट प्रोड़क्ट विक्तर एंड विक्टर वी इस उकल टू क्या होता है मागनिटूड ओफ एंटू मागनिटूड ओफ वेंटू कॉस ठीटा रहे यह हमारा एंड डॉट बी का फॉर्म हम से कॉस्टी तो क्या हो जाएगा कॉस्टीट इसकोल टू यह इधर डिवाइड हो जाएगा थो डॉट लाइग कर दो अब यहां पर देखो वेक्टर एंडो डॉट की वेलूओ यहां पे सीधा सीधा दिया है रैट थामने दिख दिया वन डिवाइड बाई मागनिट्यूड होए मागनिट्यूड भी मागनिट्यूड एक की वेलू क्या बोला है 1 and 2 to 1 into 2 कितना जाएगा 1 divided by 2 अब मुझे क्या मिल गया बेटा cos theta is equal to 1 by 2 अब मुझे मिल गया इस question से cos theta is equal to 1 by 2 तो theta is equal to cos inverse 1 by 2 तो कितना आ जाएगा this is 60 degree और pi by 3 अब आप बोलोगे सर यह कहां से आ गया 60 degree और pi by 3 भई आप table में जाओगे तो cos 60 की value कितना होता है cos 60 degree is equal to 1 by 2 cos 30 degree कितना होता है root 3 by 2 और sine 60 degree कितना हो जाएगा root 3 by 2 and sine 30 degree कितना हो जाएगा 1 by 2 यह याद भी कर लेना next class में आएगा question तो यह पर theta is equal to cos inverse 1 by 2 आया तो इस theta degree अगर degree में लेना है 60 degree आगा है रेडियन में निकालना है तो pi by 3 अब इसे साथ मैं आपको यह भी बता देता हूँ कि degree to radian कैसे convert करते है और radian to degree कैसे convert करते है अगर आपको degree में दिया है suppose 60 degree दिया है इसको radian में convert करना है तो हमें क्या करना इसमें pi divided by 180 कर देना है यह radian में आ जाएगा pi divided by 180 है तो कितमा आएगा radian में 60 से 0 से 0 कैसे 6 3 जा 18 कितना आ गया देखो pi by 3 यह इतना radian आ गया अगर आपको आपको 5 by 3 radian दिया है यह आप बोलोगे सर्फ मुझे pi by 2 दिया है यह radian है degree में पूछा है तो क्या करोगे इसमें क्या करना बिटा 180 divided by pi कर देना है अगर आपके पास radian दिया है degree में चाहिए तो 180 divided by pi pi से pi उड़ गया 2 9s आ 80 90 आ गया 90 degree आ गया अगर आपके पास pi by 2 radian है इससे convert करोगे तो 90 degree आ जाएगा ओके बेटा आगे हम एक दूसरा question लेने आए next question हम discuss करने जा रहे है इस पर discuss कर रहे है question number 2 पर find angle between the vector a and b यहाँ पर दो vector given है बिटा a और b दो vector given है इन दोनों के बीच के angle निकालना है जब भी आपके पास दो vector के बीच का angle निकालना है तो आप तुरंद क्या करोगे vector a dot vector b is equal to magnitude of a into magnitude dot b into cos theta यूस करोगे यहां से cos theta की value क्या आ जाएगा बिटा vector a dot vector b divide by magnitude of a into magnitude of b कुछ बच्चों को doubt आएगा कि कहां से आ गया भी cos theta यह इदर ही रहा इसको मैंने इदर divide में इदर multiply में इदर क्या हो जाएगा divide में तो हमने cos theta इदर कर दिया बस यह पहले लिख लिए इसको इसमें divide इदर दिया यह दोनों इदर इसमें a dot b के साथ क्या हो गया divide हो गया तो cos theta की value यह आ गया अब मुझे इन दोनों का dot लेना means a और b हमें numerator की value चाहिए पहले तो vector a dot vector b is equal to क्या हो जाएगा बेटा लिख लो अभी मैंने बताया था dot product कैसे solve करना है यहाँ पे a हो गया यहाँ पे b हो गया i minus j plus k अब इन दोनों का dot product लेना है तो मुझे हमने पहले ही बता था यहाँ पे dot product में i को i के साथ लेना है j को j के साथ और k को k के साथ बाकी की value आपको ignore करना है because of that वो 0 होता है मेरा previous lecture में मैंने discuss किया था कि i dot i ही वन होगा j dot j ही वन होगा और k dot k वन होगा because दोनों के बीच का angle 0 degree होता है तो cos 0 की value 1 हो जाती है तो इसलिए अगर हम i का i के साथ multiply करेंगे j का j के साथ और k का k के साथ ओके बेटा यहाँ पे vector a. vector b की value क्या आ जाएगा i into i 1 आ जाएगा j into minus j 1 into minus 1 तो minus 1 आ जाएगा यह इस से उड़े जाएगा vector a dot vector b की value क्या आ गया मुझे minus 1 यह मुझे मिल गया a dot b की value अब मुझे क्या निकालना है magnitude क्योंकि मुझे यह formula में रखना है यह फांडय में रखना है मुझे a.b की वेलू की वेलु आ गया मुझें मैगड़िटेव निकालना है यहां सब्सक्राइद निकालते हैं कैसे निकलते है स्क्वेर रूट औफ हो प्राइड अफ आइक का स्क्वेर प्लस कोफिसियंट आइक हो गया one 1 का i square हो जाएगा, प्लस coefficient j कितना है, 1, 1 का i square प्लस coefficient k कितना है, माइनस 1 का i square तो magnitude of 1 कितना जाएगा बीटा 1 плюс 1 plus 1, कितना जाएगा, रूट of 3 यह मुझे magnitude of a आ गया अब निकालना है magnitude of v तो magnitude of vb वाइसे ही करना है बीटा coefficient of i 1 का i square फिर plus coefficient of j कितना है minus 1 का square plus coefficient of k 1 का square तो कितना जाएगा square root of 1 plus 1 plus 1 तो square root of 3 तो मुझे magnitude of a into magnitude of v कितना मिल गया यहाँ पे देखो root 3 यहाँ पे magnitude of big v कितना मिल गया root 3 अब इसमें रख देंगे तो मुझे cos theta is equal to vector a dot vector v means minus 1 divided by root 3 into root 3 ओके बटा तो cos theta is equal to कितना हो जाएगा minus 1 by 3 चुकि root 3 root 3 कितना हो जाएगा 3 तो यहाँ पे cos theta is equal to minus 1 by 3 आ गया जो cos theta की value minus 1 by 3 आ जाएगा तो theta is equal to कितना हो जाएगा theta is equal to cos inverse minus 1 by 3 that's it यहाँ पे आप सोर दोगे यहाँ पे answer match कर ले ना है ठीक है that's all about it यह question discuss करने वाले बहुत ज्यांसे समझना है यह question बहुत important question है बार-बार exam में आता है यहाँ पे क्या हो है find magnitude of vector a minus magnitude of vector b if two vector a and b are such that magnitude of a is equal to 2 दिया magnitude v is equal to 3 दिया and a dot b is equal to 4 given है तो आपको क्या निकालना magnitude of a minus magnitude of v तो ध्यान दो magnitude of a minus magnitude of v निकालना है इसके लिए क्या करना है सबसे पहले हमें क्या करना है a minus b one bracket में और इसी को लिख सकते हो a minus b one bracket में यहनि difficulty कि इसी को बहुत easy कर सकते हो इसी को हमने a minus b और a minus b में break कर लिया है अब इसको क्या बना होगे बटा a इसका multiply करो दोनों के साथ तो सबसे पहले a का a के साथ करोगे तो क्या आ जाएगा vector a dot vector a right फिर a का b के साथ करोगे तो minus आ जाएगा plus minus minus vector a dot vector b आ जाएगा right फिर इसके साथ minus vector b dot vector a फिर minus minus plus आ जाएगा vector b dot vector b यह आपको मिल गया ओप यह चीज़ समझ में आ गया होगा बटा अब यहां पर इसको क्या लिख सकते हो a का i square minus vector a b minus vector b a plus vector b का i square right फोप यहां तर समझ में आ गया होगा बटा बहुत अच्छे से सबको vector a का i square minus a b minus b a plus vector b का i square right अभी यहां पर क्या करना है यहां पर vector a का i square minus 2 a b लिख सकते हो इसको vector minus plus vector b का i square बहीं minus a b minus b a है दोनों सेम यह a b लिखो या b लिखो कोई प्रॉब्लम नहीं होता है dot product में right but cross में दिक्कत हो जाएगा आपको dot में a dot b लिखो या b dot a लिखो दोनों सेम रहेगा तो यहां पर a b minus a b minus 2 a b हो गया यह मुझ इसमें क्या करोगे इसकी value ठाके रख दो ओके अब दिखो यहां पर आपके पास vector a vector a square given है आपको चाहिए क्या a minus b ना हमारे पास vector a minus vector b का whole square था हमने यहीं लिया था तभी यह value आया है vector a की value तूजिया इसका square क्या हो जाएगा 2 का square फिर minus 2 vector a dot b vector a dot b के value 4 दिया है 4 लिख द square अब इसको solve कर लो 4 minus 4 to the 8 plus 9 कितना आ जाएगा 4 minus 4 plus 5 यहां पर आपका आजाएगा answer 55 और minus 4 करेंगे तो 9 minus 4 करेंगे 5 आएगा राइट नहीं तो 9 plus 4 करोगे कितना आएगा 13 13 minus 8 करोगे कितना आएगा 5 तो हमारे पास यह value आ गया अब मुझे a minus b का whole square की value आया है 5 अब मुझे चाहिए क्या बेटा a minus b चाहिए राइट यहां पर क्या दिया a minus b a minus b की value हमें निकालना है इसके लिए root 5 आ जाएगा चुकि यह square है यहां पर लोगे तो square root 5 हो जाएगा यह हमारे पास answer होगा होफ समझ में आया होगा vector a minus vector b है यह उसका whole square 5 है तो यह इसका अगर square इदर लो होगे जिसका क्या हो जाएगा square root 5 का value यहां पर आ जाएगा ठीक है यहां पर लिखना है that's it